कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप मेरे साथ देख रहे हैं हमारा खास प्रोग्राम Baat Apne Desh Ki. दोस्तों, आज जो हमारा मुद्दा है, जो हमारा चर्चा का विषय है, वो एक ऐसा विषय है जिसका सीधा सरोकार देश की आम जनता से है और साथ ही साथ उस विषय से भी है जिस पर हमारा लोकतंत्र टिका हुआ है, जिससे सीधा संबंध हमारे लोकतंत्र से है, और वो विषय है राजनीति। दोस्तों, आजकल जो इस समय उत्तर प्रदेश समेत पांच राज्यों में चुनाव होने वाले हैं, जिसकी घोषणा चुनाव आयोग अभी कर भी चुका है। सात चरणों में उत्तर प्रदेश में चुनाव होने हैं और इसके साथ ही साथ मैं प्रदेश की बात करने जा रहा हूं जिस प्रदेश के माध्यम से ही केंद्र की जो सरकार है उसकी चाबी मिलती है। जो भी राजनीतिक दल उत्तर प्रदेश में सक्रिय हो जाता है, उत्तर प्रदेश में जीत हासिल करता है, उत्तर प्रदेश में अपना बहुमत सिद्ध कर लेता है, उत्तर प्रदेश में लोगों का समर्थन जिसको प्राप्त हो जाता है, वो केंद्र सरकार की जो केंद्र की जो कुर्सी है उस पर आसीन हो जाता है। और आज की जो हमारा मुद्दा है उस मुद्दे में आज हम उस विषय की चर्चा करेंगे जो आजकल आम हो गया है और जिसकी पटकथा पिछले काफी समय से चल रही है, पर इस समय चलना इसलिए जरूरी है क्योंकि अब समय चुनाव का है। दोस्तों, हमारे देश में जो दल बदलने की प्रथा है वो प्राचीन परंपरा है, वो प्राचीन काल से चली आ रही है। ऐसा नहीं है कि पहली बार ऐसा हो रहा है कि जब नेता अपने अपने दल छोड़ के दूसरे दल में जाते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जो दूसरे दल में जाते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो दूसरे दल में होते ही नहीं है, कुछ ऐसे होते हैं जो कि अन्य पृष्ठभूमि से आते हैं और फिर अचानक दल कोई राजनीतिक दल ज्वाइन कर लेते हैं। पर यहाँ पर हम बात करने वाले हैं उन नेताओं की जो लगातार अपने अपने दल में थे, उसके बाद चुनाव के समय अचानक दल बदल लेते हैं। हालांकि ये जो दौर है दल बदलने का बदस्तूर जारी है काफी समय से, चुनाव के समय से पहले से लगातार हम देखते रहते हैं और ये सत्ता परिवर्तन के बाद लगातार दौर चालू रहता है और लोग आते हैं और चले जाते हैं, नए दल में जाते हैं, फिर नए दल से फिर अपने दल में वापसी कर लेते हैं। ये परंपरा चलती रहती है। पर इस समय जो हमारा मुद्दा है वो इसलिए जरूरी है क्योंकि आप जिस तरह से दो से तीन दिनों में जो घटनाक्रम उत्तर प्रदेश की राजनीति घटा है वो बड़ा महत्वपूर्ण है। और महत्वपूर्ण इसलिए भी है क्योंकि जिस तरह से आज पत्र जारी करके बताया जा रहा है कि पिछड़ों की, अल्पसंख्यकों की, दलित की, वंचित समाज की, गरीबों की और ऐसे वर्ग की जो कि अब तक सरकार में उपेक्षित थे, उनकी उपेक्षा की जा रही थी और मैं ये बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था, इस कारण मैं पार्टी की पद से जो प्रदेश के पद से इस्तीफा दे रहा हूं और जल्दी कोई बड़ी घोषणा करूंगा या जल्दी किसी पार्टी में जाऊंगा।
सबसे बड़ा मुद्दा कि ये घोषणा आज ही क्यों, ये घोषणा चुनाव के कुछ समय पहले ही क्यों? क्या आपको पिछले पांच साल से अपने वर्ग की, जिस वर्ग के आप प्रतिनिधित्व करते हैं, जिस वर्ग के आप नेता कहे जाते हैं, जिस वर्ग के आप रहनुमा कहे जाते हैं, उस वर्ग की आपको याद तब क्यों नहीं आई थी? जब चुनाव के समय आपको याद आई है तब आप क्यों कह रहे हैं कि मैं सरकार की कार्य प्रणाली से संतुष्ट नहीं था? आप उस समय क्यों कह रहे हैं कि सरकार काम नहीं कर रही थी? आप इस समय क्यों कह रहे हैं कि अल्पसंख्यक, वंचित वर्ग, दलित वर्ग, पिछड़ा वर्ग सरकार में लगातार उपेक्षित किया जा रहा था? उस समय जब चुनाव सिर पर है, चुनाव की घोषणा हो चुकी है और कल से <coughs> कल से यानी कि आपके नॉमिनेशन शुरू होने वाले हैं, चुनाव की बिगुल बज चुकी है, तब आपको जनता याद आ रही है, तब आपको जनता की उपेक्षा याद आ रही है। इसका अर्थ है सीधा सीधा कि ये राजनीति नहीं, ये केवल राजनीति है, केवल स्वार्थ की राजनीति। यानी जब देख लिया कि पांच साल गुजर गए हैं, अब पार्टी कौन सही जा रही है, कौन गलत जा रही है, और अब जनता के मुद्दों को अपने पत्र पर जारी करते हुए और एक बता दिया गया कि अब हम इस पार्टी की पर से इस्तीफा देते हैं और इस पार्टी में हमारा शोषण हो रहा था, मैं पूरे मनोयोग से काम नहीं कर पा रहा था और मुझे नजरअंदाज किया रहा था, मेरी बात नहीं सुनी जा रही थी। पर यह बात केवल पांच साल के बाद क्यों? जब पूरे पांच साल गुजर गए तब आप लोगों को ये याद क्यों आती है? मेरा यहाँ निशाना किसी विशेष नेता पर नहीं है, मेरा निशाना उन सभी लोगों पर है जो इस समय अन्य पार्टियों को छोड़कर अन्य पार्टियों में जा रहे हैं और, और कारण बता रहे हैं। आप अपना निजी कारण बताइए, आप अपना निजी मंशा बताइए, आप अपना अपना निजी दृष्टिकोण बताइए कि मेरा दृष्टिकोण यह है, मैं जा रहा हूं। पर जिस तरह से आप लोग <coughs> जनता के मुद्दों को, जो जनता के मुद्दे हैं उनको बताकर उनकी उपेक्षा की आप बात कहकर मंत्रिमंडल को छोड़ रहे हैं, पार्टी को छोड़ रहे हैं, ये निश्चित रूप से एक बात साफ दर्शाता है कि ये स्वार्थ की राजनीति है, इसके अलावा कुछ नहीं। आज आपको गरीबों की उपेक्षा दिखने लगी, आज आपको वंचित वर्ग की उपेक्षा दिखने लगी, आज आपको अल्पसंख्यक नजर आने लगे, आज आपको पिछड़ा वर्ग नजर आने लगा। और सबसे बड़ी बात है, जो ऐसा करते हैं इसके साथ साथ उन नेताओं पर भी मुझे शर्म आती है और मुझे उन पर भी एक प्रश्न नजर आता है कि वो भी ऐसे लोगों का अनुसरण करते हैं और बोलते हैं कि नहीं, जहां हमारे नेता जाएंगे हम भी वहीं जाएंगे। ये किस तरह की राजनीति है, ये किस तरह का दृष्टिकोण है? आपको पांच साल तक क्यों याद नहीं आई? आपको पांच साल तक क्यों चीजें समझ में नहीं आई? आपको पांच साल तक नहीं देखा कि यहाँ पर बेरोजगारों का, यहाँ पर नौजवानों का, यहाँ पर छोटे लघु मध्यम श्रेणी के व्यापारी हैं, यहाँ पर पिछड़े वर्ग का, यहाँ पर वंचित वर्ग का, यहाँ पर गरीबों का लगातार शोषण हो रहा था। तब आपको नजर नहीं आया। तब आप कुछ समय पहले तक भी सरकार के कार्यक्रमों में शामिल हो रहे थे, सरकार का महिमा गुणगान कर रहे थे, सरकार के साढ़े चार साल का कार्यकाल बता रहे थे, पर जब चुनाव का बिगुल बजा है उसी समय आपको ये याद आ गया है कि मैं तो बड़े परेशानी में काम कर रहा था और तमाम लोगों का यहाँ पर उपेक्षा हो रही थी, पर मजबूर था, पर अब मजबूरी खत्म करता हूँ क्योंकि चुनाव आ गया है और चुनाव के समय मैं अपना पद छोड़ता हूँ और दूसरी पार्टी देखता हूँ। तो यहाँ पर जो सीधी सीधी व्यवस्था है वो ये है कि आप केवल और केवल राजनीति तो कर रहे हैं, पर कहीं ना कहीं स्वार्थ भी जुड़ा है। क्योंकि अगर पिछड़े वर्ग की आपको अब याद आई है तो पिछड़े वर्ग की आपको याद पे क्यों, क्यों नहीं आई? पहले भी कई मामले ऐसे रहे जिनमें अगर पिछड़े वर्गों को दर, नजरअंदाज किया गया, दरकिनार किया गया, उनकी उपेक्षा की गई, तो आपने इसके लिए आवाज क्यों नहीं उठाई? अभी हाल में ही उनहत्तर हजार भर्तियों का मामला चल रहा है, जिसमें कहा गया है S C S T act के लिए कि एस सी एस टी के जो भर्तियां हैं उसमें कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ हुई है या कुछ वहाँ पर कमी रह गई है, उसके लिए सर वो लगातार वो लोग मांग भी कर रहे थे। अब क्या कमी रह गई क्या नहीं, वो तो अलग विवेचना का विषय है, अलग जांच का विषय है। पर यहाँ पर उस समय आपकी आवाज़ क्यों नहीं उठाई गई? उस समय आपने ध्यान क्यों नहीं दिया? उस समय आपके लिए वंचित वर्ग कहाँ चला गया? उस समय आपका गरीब वर्ग कहाँ चला गया? उस समय आपका पिछड़ा वर्ग कहाँ चला गया? क्यों चला नहीं चला गया? क्योंकि उस समय आप सत्ता में थे और सत्ता में रहते हुए आप ये बात नहीं कह सकते थे, क्योंकि आपको अपना कार्यकाल पूरा करना था। पर आपको जब चुनाव आ गए, चुनाव का बिगुल बज चुका है, तो आपने साफ स्पष्ट कर दिया कि मैं विपरीत परिस्थितियों में विचारधारा में रहकर भी बड़े मनोयोग से मैंने काम किया है, पर अब नहीं कर पाऊंगा और मैं अपने पद से इस्तीफा देता हूं। और यहां पर जो लोग इस तरह की बात कह रहे हैं उनसे मेरा एक प्रश्न यही है कि आपको अब तक याद क्यों नहीं आई? और अब आप दूसरी पार्टी में जाके ऐसा क्या कर देंगे कि पिछड़ा वर्ग एकदम से बलशाली हो जाएगा, उसको तमाम सुविधाएं मिल जाएगी? चुनाव के समय ही स्वार्थ की राजनीति क्यों की जाती है? केवल चुनाव के समय ही आपको अपना समुदाय क्यों याद आता है? केवल गरीबों की अपेक्षा अब क्यों दिखी आपको? पहले क्यों नजर नहीं आई? पहले क्यों आपको समझ में नहीं आया कि गरीबों की उपेक्षा हो रही है? और आपको पहले लोगों के अनदेखी क्यों नजर नहीं आ रही थी? आपको क्यों नहीं लग रहा था कि पहले भी उपेक्षा हो रही है? पर चुनाव के समय अब आपको उपेक्षा नजर आने लगी, अब आपको समुदाय नजर आने लगा, अब आपको वर्ग नजर आने लगा, अब आपको गरीब नजर आने लगा, अब आपको नौजवान नजर आने लगा, अब आपको बेरोजगार नजर आने लगा, अब आपको अल्पसंख्यक नजर आने लगे, अब आपको वंचित नजर आने लगे, अब आपको नौकरी के जो पीड़ित लोग हैं वो नजर आने लगे। अब क्यों?
अब क्यों आपको सूक्ष्म और लघु व्यापारी नजर आने लगे? पहले कहाँ थे? पहले भी सरकार में थे, तब क्या किया? अगर आप विपरीत विचारधारा में काम कर रहे थे, विपरीत परिस्थिति में काम कर रहे थे, पूरे मनोयोग से लगे हुए थे, तो उस समय आपने ये क्यों नहीं कहा कि नहीं भाई मैं आपकी पार्टी में काम नहीं करूंगा, मैं आपका साथ नहीं दूंगा, क्योंकि आपकी पार्टी वो गरीब, वंचित, बेरोजगार, अल्पसंख्यक और पिछड़े वर्ग और छोटे वर्ग के लोगों के सूक्ष्म लघु वर्ग व्यापारी हैं, उनकी उपेक्षा कर रहे हैं। ऐसा आपका उस समय आपने लेटर जारी क्यों नहीं किया? ऐसा उस समय आपने अपनी बात क्यों नहीं कही? जो आज तमाम विधायक लोग अपनी बात कह रहे हैं कि हम अब जाएंगे और अब ऐसी पार्टी में जाएंगे जो गरीब पिछड़े वर्ग की एक एक क्रांति ला देगी उनके विकास की, तो इसकी की गारंटी क्या है? क्या आप इसकी गारंटी लेंगे कि अगले बार आप जब यहां जाएंगे और सरकार बनती है, सरकार बदलती है, तो उसमें भी आप पांच साल विपरीत मनोयोग में काम करेंगे, विपरीत परिस्थितियों में काम करेंगे, और फिर वहां भी यही कहेंगे कि पांच साल उपेक्षा हुई है, अब अगली पार्टी जाता हूं। पांच साल के बाद ही कहिएगा। क्यों? वहां भी आप पांच साल के बाद ही कहेंगे, पहले नहीं कह सकेंगे, क्योंकि आप उस समय सत्ता में होंगे, आप उस समय सत्ता की कुर्सी पर होंगे, इसलिए आप ये नहीं कहेंगे। आपको अगर जनता याद आती है, आपको गरीब याद आता है, आप अगर आपको वंचित नजर आता है, अगर आपको बेरोजगार नजर आता है, अगर आपको महिला नजर आती है, अगर आपको शोषित समाज नजर आता है, तो वो नजर आता है सिर्फ और सिर्फ चुनाव के समय, क्योंकि चुनाव बड़ी चीज है। बड़ी चीज इसलिए है कि लोकतंत्र का पर्व है, और इस पर्व में जो भी विजयी होता है <coughs> जो भी विजयी होता है वो सत्ता की सबसे ऊंची कुर्सी पर बैठता है। इसलिए इस लोकतंत्र के पर्व में, इस लोकतंत्र की एक महापर्व में आप अपने आप को बेहतर ही दिखाएंगे। और इसलिए अब आपको अपने समुदाय की, अपने लोगों की, जिनके आप नेता हैं, जिनके आप रहनुमा अपने आप को बताते हैं, जिनको जो आपके लिए विशेष है, उनकी याद आ जाती है। गरीबों की अपेक्षा ऐसा तो नहीं है कि हमेशा नहीं रही हो, कोई भी पार्टी रही हो। अब इस राजनीति को हम क्या नाम देंगे? इस राजनीति क्या नाम दिया जाएगा कि जो केवल और केवल चुनाव के समय ही की जाती है, यानी कि अब हम इस पार्टी छोड़ उस पार्टी में जाएंगे। कौन इसकी बात की गारंटी कौन लेगा कि अब आप उसमें जाओगे तो आपको अपने समुदाय के लिए काम करेंगे? केवल चुनाव के समय ही आपको अपना समुदाय क्यों याद आ जाता है? चुनाव के समय ही आपको गरीबों की उपेक्षा क्यों नजर आती है? ये बात किसी को नहीं पता।
पता तो केवल उनको है जो ये बात कहते हैं, जो ये बात बताते हैं, जो यह बात कहकर अपना इस्तीफा देते हैं, अपना पत्र जारी करते हैं और मीडिया में चिल्ला चिल्ला के बोलते हैं कि अब तक हम बड़े विपरीत परिस्थितियों में काम कर रहे थे और बड़ी तकलीफ थी, बड़ी उपेक्षा हो रही थी, इसलिए हम पार्टी छोड़ते हैं और अब हम ऐसी पार्टी में जा रहे हैं जहाँ गरीबों का केवल और केवल उत्थान होगा। इस पार्टी में आए थे, इसमें आपको उत्थान नहीं हुआ, पर उत्थान पांच साल नहीं हुआ। ये अपने आप में एक यक्ष प्रश्न है, <coughs> क्योंकि आप एक ऐसे प्रतिनिधि हैं जो समाज का प्रतिनिधित्व करते हैं। आप नेता हैं, आप विधायक हैं, आप मंत्री हैं और आपकी ये नैतिक जिम्मेदारी है कि जिस वर्ग से आप आते हैं उस वर्ग का कम से कम भला तो करें। उस वर्ग के लिए, उस वर्ग आपको चुनता है, वो वर्ग आपको अपना नेता मानता है, उस वर्ग को आपसे उम्मीदें होती है, पर जो उस वर्ग की बारी आती है तो आप पांच साल तक राज करते हैं और फिर पांच साल बाद जब चुनाव का बिगुल बजता है तो आपको फिर उस वर्ग की याद आने लगती है। उस वर्ग का आप सहारा लेकर, उस वर्ग का आधार लेकर आप एक पार्टी को छोड़ते हैं और दूसरी पार्टी में चले जाते हैं। ये कौन सी राजनीति है? ये किस प्रकार की राजनीति आज देश में हो रही है? वो देश जहां पर राजनीति को सेवा माना जाता है, वो देश जहां सेवा से ही राजनीति होती है, वो देश जहां पर सेवा परमो धर्मा माना जाता है, वो देश जहां पर राजनीति में लोग सेवा के लिए आते थे, वो देश जहां पर राजनीति का पर्याय ही सेवा होती है, वो भी जनता की सेवा। अगर जनता के कष्टों का, जनता के दुखों का, जनता की समस्याओं का निवारण आप नहीं कर सकते तो आप राजनीति में क्यों हैं? केवल राजनीति में अपनी कुर्सी पाने के लिए हैं आप, या केवल मंत्री पद भोगने के लिए हैं आप, या केवल सत्ता की कुर्सी भोगने के लिए है, या केवल विधायक बनने के लिए है, या केवल सांसद बनने के लिए है? नहीं, आपको जनता ने बनाया है जनता का प्रतिनिधि। यानी जनता कहती है कि आप हमारे प्रतिबिंब हैं, आप अगर सत्ता में हैं तो आप हमारी बात रखेंगे। जिस वर्ग का नेता होता है बातें करता है, मैं पिछड़े वर्ग से हूं, मैं समुदाय से हूं, मैं फलाने वर्ग से हूं, मैं यहां वर्ग से हूं, पर उस वर्ग के लिए क्या किया? कोई बताना चाहेगा? कोई नहीं बताएगा। <coughs> अगर सरकार को आप बेहतर दिखाते हैं, सरकार का कार्यकाल पूरा करते हैं, सरकार की बातें करते हैं, जो पद आप मिलता है उसका बखान करते हैं, पर आप जिस वर्ग से आते हैं, जिस वर्ग ने आपको अपना नेता माना है, जिस वर्ग ने आपको अपना रहनुमा माना है, जिस वर्ग को आपसे उम्मीदें हैं, उस वर्ग के लिए आपने क्या किया? क्या कभी आप इसका लेखा जोखा पेश करेंगे? क्योंकि जो आपने पांच साल में किया वो तो सरकार का लेखा जोखा है। आपने अपने स्वयं के आधार पर, अपने स्वयं की छवि पर, अपने स्वयं की प्रतिनिधि होने पर आपने अपने वर्ग को क्या दिया है, अपने लोगों को क्या दिया है, जो आपसे उम्मीदें लगाते हैं उनको क्या दिया है। अगर बेरोजगार है, युवा है, नौजवान है, वंचित है, गरीब है, शोषित है, उस वर्ग को आपने क्या दिया है? केवल बातें। और जो बातें आप अगली पार्टी में भी जाएंगे फिर भी वही कहेंगे, और जब वहां भी पांच साल पूरे हो जाएंगे तो नई पार्टी देखी जाएगी। अगर सत्ता रिपीट होती है, दोबारा आती है, कोई बात नहीं, नहीं तो नई पार्टी देखी जाएगी, पर एक लेटर जारी कर दिया जाएगा, फिर बयानबाजी की जाएगी कि भैया हमको अच्छा नहीं लगा <coughs> और हम खराब परिस्थिति में काम कर रहे थे, विरोधी परिस्थिति में काम कर रहे थे, इसलिए अब हम पीड़ित हैं और इसलिए अब हम ये पद को छोड़ रहे हैं। तो यहां पर मुद्दा केवल यहां पर यह नहीं है कि आप राजनीति क्यों करते हैं। यहां पर आपकी राजनीति से किसी कोई संकोच नहीं है, किसी को कोई दिक्कत नहीं है। यहां पर दिक्कत केवल एक है कि अगर आपको इन वर्गों की उपेक्षा दिखती थी तो वो चुनाव के समय क्यों नजर आई। मेरा कुछ, मेरा प्रश्न हर उस इंसान से है जो चुनाव के समय ही अपनी पार्टी को बदलकर दूसरी पार्टी में जा रहा है। अब आपकी पार्टी में क्या खामियां आ गई, अब आपकी पार्टी में ऐसी कौन सी कमी हो गई? कमी कोई नहीं हुई है दोस्तों। कमी यहां पर केवल यह है कि सत्ता की तरफ जहां पर रुझान होता है, जहां बातें होती है, जहां चीजें होती है, जहां लाभ होता है, जहां स्वार्थ होता है, वहीं पर हमारे देश के महान प्रतिनिधि अपनी अपनी कुर्सी को बदल लेते हैं, अपनी अपनी जगह को बदल लेते हैं, अपना स्थान बदल लेते हैं, क्योंकि सत्ता सबको चाहिए। मैं यहां किसी पर निशाना साधने नहीं खड़ा हूं, ना मैं किसी पर निशाना साध रहा हूं, क्योंकि मैं भी एक खबरनवीस होने के बावजूद एक जनता का प्रतिनिधि हूं और मैं भी जनता का ही प्रतिनिधि हूं और मैं भी आम जनता ही हूं। तो आम जनता के मुताबिक, आम जनता के होने के द्वारा या आम जनता के रूप में ही मैं केवल इतना जानना चाहता हूं कि आपको हम लोग केवल चुनाव के समय ही क्यों याद आते हैं? आपकी सारी उपेक्षाएं, आपकी सारी अपेक्षाएं, आपका सारा दृष्टिकोण, आपकी सारी मनोस्थिति, आपका सारा मनोयोग, आपकी सारी विचारधारा आपको चुनाव के समय क्यों दिखता है? क्योंकि चुनाव बहुत बड़ी चीज है। अगर चुनाव नहीं होगा तो हमारा स्थान कैसे होगा? अगर चुनाव नहीं होगा तो हम कुर्सी पे कैसे बैठेंगे? चुनाव नहीं होगा तो सरकार कैसे बनाएंगे? चुनाव नहीं होगा तो हम और अधिक ताकतवर कैसे बनेंगे? कैसे प्रभावशाली कुर्सी पे बैठेंगे? कैसे लाभ लेंगे? सत्ता का सुख तो सत्ता सुख होता है, और जो सत्ता का सुख पा जाता है उसको सत्ता के सुख की एक लालसा हमेशा बनी रहती है। बात तो जब होती है जब आप अगर किसी पार्टी से दुखी है, अगर किसी पार्टी की नीति से दुखी है, उसकी आपके वर्ग की उपेक्षा से दुखी है, तो आप पार्टी छोड़िए, ना कि कोई पार्टी ज्वाइन करिए।
आप पार्टी छोड़िए और बोलिए कि मैं जनता का सेवक हूं और जनता के सेवक के रूप में मैं काम करूंगा, मैं अब किसी पार्टी में नहीं जाऊंगा, मैं किसी दल में नहीं जाऊंगा, और तो ज़्यादा बेहतर होता। तो जनता को लगता हाँ हमारे नेता की अनदेखी हुई, हमारे वर्ग की अनदेखी हुई, तो हमारे रहनुमा ने, हमारे समाज के नेता ने, हमारे वर्ग के नेता ने, हमारे नेता ने, हमारे समाज के प्रतिनिधि ने अपने पद को लात मार दी। पर सबसे दुखद बात तो यह है कि पद को लात मारी वो भी चुनाव के कुछ समय पहले, यानी अब चुनाव की घोषणा हो चुकी है, चुनाव आने वाला है, और नेताजी ने बड़े व्याकुलता के साथ कहा कि भैया जनता तो देख ही रही है, जनता को मूर्ख बनाना बड़ा आसान काम है, और मीडिया के माध्यम से बता देंगे कि भैया उपेक्षा हो रही थी, मैं बड़ी तकलीफ में भैया काम कर रहा था, अब मैं अपनी पार्टी से पद से इस्तीफा दे रहा हूं। तो पर इन इस्तीफे के बजाय बजाय वो हमने आपको बता ही दिया है, वो अलग नहीं है। जनता जनार्दन भी अच्छी तरह जानती है कि इस्तीफे क्या होते हैं, ये पत्र क्या होते हैं, ये दल बदलना क्या होता है, क्योंकि दल बदलने की जो परंपरा हमारे देश में है, जो हमारे देश में जो दल बदलने की परंपरा है वो बहुत प्राचीन काल से चली आ रही है। और ये परंपरा केवल केवल इसलिए नुकसानदेह है क्योंकि इस परंपरा में कभी जनता का भला हुआ ही नहीं। जो भी नेता जिस भी पार्टी से जिस पार्टी में गया, शायद ही उसने कुछ बेहतरीन चमत्कार किए हों। हम तो अब, अब तक यही लगातार देखते चले आ रहे थे कि यहाँ पर ऐसी बात हुई है और हम यहाँ ऐसा करेंगे, वहाँ पर हम तीर मार देंगे और वहाँ पर अपने वर्ग के लिए वो काम कर देंगे जो अब तक किसी नेता ने नहीं किया। तो सबसे बड़ी बात यहाँ पर जनता को समझने की है। नेताओं से तो मैं केवल आग्रह कर सकता हूं कि चलिए जो बीत गई सो बीत गई, तकदीर का शिकवा कौन करे, जो बीत गई सो बीत गई, तकदीर का शिकवा कौन करे, और जो तीर कमान से निकल गई उस तीर का पीछा कौन करे। चलिए मैं मान भी लेता हूं कि आपने विपरीत स्थितियों में काम किया, आपका मनोयोग के साथ काम किया, आपने बहुत बेहतर काम किया, आपकी उपेक्षा हुई, इसलिए पार्टी छोड़ के जा रहा है, पर कम से कम इतनी जनता के जन-, जनार्दन की उम्मीदों का ध्यान रखिएगा, जहां भी जाए, जहां भी सरकार बनाए, जो भी बेहतर काम करे, कम से कम अपने लोगों के लिए ये बेहतर काम करते नजर आइएगा। तो कम से कम जनता को ये आपकी जो राजनीति है ये स्वार्थ की राजनीति नजर ना आए, क्योंकि मेरे हिसाब से तो इस समय तो ये स्वार्थ की राजनीति नजर आती है, क्योंकि पाँच साल बाद चुनाव के समय ही अपने आप को दिखाना कि जनता की उपेक्षा हो रही है और मैं दल बदलने जा रहा हूँ, इसको स्वार्थ की राजनीति के अलावा कुछ कहा भी नहीं जा सकता। तो उम्मीद तो करूंगा अपने समाज के प्रतिनिधियों से कि कुछ दृष्टिकोण बदलेंगे, कुछ विचारधारा बदलेंगे और जनता जिनसे उम्मीद लगाती है उनके लिए कुछ काम करते आएंगे। मेरा यहाँ पर कटाक्ष नहीं है कि वह निवेदन है, और इस कार्यक्रम के माध्यम से निवेदन कर रहा हूँ देश के तमाम नेताओं से कि अगर वो कुछ बेहतर के लिए अन्य पार्टियों में जा रहे हैं, कुछ बेहतर करके दिखाएं, ताकि जनता ये समझ ना सके कि ये जो राजनीति थी वो स्वार्थ की थी, ना कि भले की। और अगर राजनीति आप किसी भले के लिए राजनीति छोड़ के दूसरे दल में जा रहे हैं, तो यहाँ पर मैं तो आपका साधुवाद ही दूंगा, क्योंकि अगर भले की राजनीति कहीं पर होती है, जनता की राजनीति कहीं पर होती है, तो उनको मेरे प्रोग्राम की तरफ से, मेरे कार्यक्रम से ढेर सारा मैं साधुवाद देता हूं। और साथ ही जनता को भी बताता हूं कि अगर ये राजनीति भले की नहीं होकर स्वार्थ की राजनीति है, तो आपको इस राजनीति में समझना है और अपना वोट, अपना जो आपका आधार है, जो आपका मौलिक अधिकार है, वो उस वर्ग के लिए, उस अपने देश के लिए, अपने समाज के लिए उन लोगों को देना है जो वास्तव में आपके वर्ग की, युवा की, नौजवानों की, महिलाओं की, गरीब की, सबकी बात करते हैं, उनकी सोचते हैं, उनके लिए काम करना चाहते हैं। तो आज के इस चर्चा में इतना ही। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।